मेरे प्यारे देश्वासियों आप सभी को नमश्कार कोटी कोटी नमश्कार और मैं कोटी कोटी नमश्कार इसलिए भी कह रहा हूं कि सो करोड वैक्सिन डोज के बाद आज देश नए उत्सा नई उर्जा से आगे बढ़ रहा है हमारे वैक्सिन कारिकम के सभरता भारत के सामर्थ को दिखाती है सबके प्रयास के मंत्र की शक्ति को दिखाती है साथियों सो करोड वैक्षिन डोज का आकड़ा बहुत बड़ा जरूर है लेकिन इस से लाखों छोटी छोटी प्रेरक और गर्व से भर देने वाली अनेक अनुहव अनेक धारण जुड़े हुए है बहुत सारे लोग पत्र लिखकर मुझसे पूछ रहें कि वैक्षिन की सरुवात के साथ ही कैसे मुझे ये विश्वास हो गया था किस अभ्यान को इतनी बड़ी सफलता मिलेगी मुझे ये द्रड विश्वास इसलिये था क्योंकि मैं अपने देश, अपने देश के लोगों की शमताओं से भली भाति परिश्चीत हूँ मैं जानता था कि हमारे हेल्थ केर वरकर्स देश वास्यों के टीका करण में कोई कोर कसर नहीं छोड़ेंगे हमारे स्वास्थकर्मियों ने अपने अथक परिश्व और संकल्प से एक नई मिशाल पेश की उन्होंने इनोवेशन के साथ अपने द्रड निष्चे से मानुता की सेवा का एक नया मांदर स्थापित किया उनके बारे में अंगिनत उधारण है जो बताते हैं कि कैसे उन्होंने तमाम चुनोतियों को पार करते हुए अधिक से अधिक लोगों को सुरक्षा कबच प्रदान किया हमने कई बार अख़बारों में पढ़ा है भार भी सुना है कि इस काम को करने के लिए हमारे इन लोगों ने कितनी महनत किये एक से बढ़कर एक अनेक प्रेरक उधारन हमारे सामने है मैं आज मन की बात के सुरताओं को उत्राखन के बागेशवर की एक ऐसी ही एक हेल्थ वरकर पूनम नोटियाल जी से मिलवाना चाहता हूँ साथियों इस बागेशवर उत्राखन की उस धर्ती से हैं जिस उत्राखन ने सत्प्रतिशत पहला डोश लगाने का काम पूरा कर दिया है उत्राकन सरकार भी इसके लिए अभिनंदन के अधिकारी है क्योंकि बहुत दुर्गम ख्षेत्र है, कठिन ख्षेत्र है वैसे ही हिमाचल ने भी ऐसी कठिनाईयों में सत्प्रतिसर डोज का काम कर लिया है मुझे बताया गया है कि पूनम जी ने अपने ख्षेत्र के लोगों के वैक्षिनेशन के लिए दिन रात मेहनत किये है पूनम जी नमस्ते सर पर्णाम पूनम जी अपने बारे में बताये जरा देश के सुरोताओं को सर मैं पूनम नौटे आलो हूँ पूनम जी क्या आपने अपने ख्षेत्र के सभी लोगों का वैक्षिनेशन करवा लिया है आपको किसी प्रकार की दिक्धत का भी सामना करना पड़ा गया लेकिन वहां तो पहाड़ों पर घर भी बहुत दूर दूर होते हैं तो एक दिन में कितना कर पाते थे आप उन्जे बालू है पहाड के आप-दस किलोमेटर मणला पुरा दिन चला जाता है लेकिन एक दिन में क्योंकि बड़ा मेहनत का काम है और पैक्षिनेशन का सारा सामान उठा करके जाना आपके साथ कोई सहायक रहते थे क नहीं हाँ जी टीन में मरा हम लोग पांस लोग रहते हैं तो उसमें डॉक्टर होगे फिर एनम होगे फार्मिसिष्ट होगे आसा होगे और डाटा इंट्री अपरेटर होगे अच्छा वो डाटा इंट्री वहां connectivity मिल जाती थी और फिर बागिश्वर आने के बात करते थे अच्छा मुझे बताया गया है पुनम जी कि आपने आउट अप दे वे जाकर लोगों का ठीका लगवाया ये क्या कलपना आई आपके मन में विचार कैसा है और कैसे की आपने अच्छा लोगों को समझाना पड़ता था अच्छा लोगों का उत्सा है अभी भी वेक्सिन लेने का कहीं पर वेक्सिन लगने के बाद किसी की शिकायत आई बात में कुछ नहीं हुआ सबको संतोष था कि ठीक हो गया चलिया आपने बहुत बड़ा काम किया है और मैं जानता हूँ ये पुरा क्षेतर कितना कठीन है और पैदल चलना पाड़ों पर इक पाड़ पर चाओ पर नीचे उत्रो फिर दूसरे पाड़ पर जाओ घर भी दूर दूर उसके बाउजित भी है आपने इतना बढ़िया काम किया है और मेरे सौबा के सर आपसे बात भी मेरे आप जैसे लाखों हेल्थ फरकर्ष ने उनके परिश्णम की वज़े से ही भारत सो करोड वैक्सिन डोज का पड़ाव कर सका है आज मैं सिर्फ आपका ही आभार वैक्त नहीं कर रहा हूँ बलकि हर उस भारत वासिक आभार वैक्त कर रहा हूँ जिसने सबको वैक्सिन मुप्त वैक्सिन अभ्यान को इतनी उचाई दी कामियाबी दी आपको आपके परिवार को मेरी बहुत बहुत सुब कामना है मेरे प्यारे देश्वासियों आप जानते ही हैं कि अगले रविवार 31 अक्तुबर को सरदार पटेल जी की जन्म देनती है मन की बात के हर स्रोता की तरफ से और मेरी तरफ से मैं लोह पुरुष को नमन करता हूँ साथियों 31 अक्तुबर को हम राष्ट्रिय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं हम सभी का दाई तो है कि हम एकता का संदेश देने वाली किसी ने किसी गतिविदी से जरूर जुड़े आपने देखा होगा हाल ही में गुजराद पुलीस ने कचके लखपत किले से स्टेची ओफ यूनिटी तक भाइक रेलीग निकाली हैं क्रिपुरा पुलिस के जवान तो एकता दिवस मनाने के लिए क्रिपुरा से स्टेची ओफ यूनिटी तक बाईग रेली कर रहे हैं, यानि पूरफ से चल कर पस्चिम तक देश को जोड रहे हैं, जम्मु कश्मीर पुलिस के जवान भी उरी से पठान कोर तक ऐसी ही बाईग का संदेश दे रहे हैं, मैं इन सभी जवानों को सेल्यूट करता हूँ, जम्मु कश्मीर के ही कुपवाणा जिले की कई बहनों के बारे में भी मुझे पता चला है, ये बहने कश्मीर में सेना और सरकारी दप्तरों के लिए तिरंगा सिलने का काम कर रही है, ये काम देश भ भक्ति की भावना से भरा हुआ है, मैं इन बहनों के जजबे की सरहना करता हूँ, आपको भी भारत की एक्ता के लिए, भारत की स्रेष्ट रगता के लिए कुछ न कुछ जरूर करना चाहिए, देखिएगा आपके मन को कितनी संतुष्ठी मिलती हैं, साथियों, सरदार साब कहते थे, कि हम अपने एक जूट उद्यम से ही देश को नई महान उचाईयों तक पहुँचा सकते हैं, अगर हम में एक्ता नहीं हुई, तो हम खुद को नई नई विपनाओं में फसा देंगे, यानि राष्ट्रिय एक्ता है, तो उचाई हैं, विकास हैं, हम सरदार पटेल जी के जीवन से, उनके विचारों से बहुत कुछ सिख सकते हैं, देश के सुचना और प्रसाणना मंत्रा लएने भी, हाली में सरदार सहाब पर एक पिक्टोरियल बायोग्राफी भी पब्लिश की हैं, मैं चाहूंगा कि हमारे सभी युवा साथी इसे जरूर पढ़ें, इससे आपको दिल्चस्प अंदाज में सरदार सहाब के बारे में ज जीवन निरंतर प्रगति चाहता है, विकास चाहता है, उंचाईयों को पार करना चाहता है, विज्ञान भले ही आगे बढ़ जाए, प्रगति की गति कितने ही तेज हो जाए, भवन कितने ही भव्य बन जाए, लेकिन फिर भी जीवन अधुरापन अनुभाव करता है, लेकि जब इन में गीत, संगीत, कला, नाट्य, नुरुत्य, स्वाहित्य जुड़ जाता है, तो इनकी आभा, इनकी जीवनतता अनेक गुना बढ़ जाती है, एक प्रकार से जीवन को सार्थक बनना है, तो ये सब होना भी उतना ही जरूरी होता है, इसले ही कहा जाता है, कि सभी वि जाने का काम करती है, मानों मन के अंतर मन को विक्सित करने में, हमारे अंतर मन की यात्रा का मार्ग बनाने में भी गीत, संगीत और विभिन्न कलाओं की बड़ी भूमिका होती है, उनकी एक बड़ी ताकत ये होती है, कि इने न समय बांच सकता है, न सीमा बांच सकती है, और नहीं मत मतांतर मांच सकता है अमृत महोसव में भी अपनी कला, संस्कृती, गीत, संगीत के रंग अवश्य भरने चाहिए मुझे भी आपकी तरफ से अमृत महोसव और गीत, संगीत, कला की इस ताकत से जुड़े धेरों सुझावा रहे ये सुझाव मेरे लिए बहुत मुल्यवान है मैंने इने संस्कृती मंत्राले को अध्यन के लिए भेजा था मुझे खुशी है कि मंत्राले ने इतने कम समय में इन सुझावों को बड़ा गंभीरता से लिए और उस पर काम भी किया इनी में से एक सुझाव है देश भक्ती के गीतों से जुड़ी प्रतियोगी था आज हदी के लड़ाई में अलग-अलग भाषा बोली में देश भक्ती के गीतों और भजनों ने पुरे देश को एक जूट किया था अब अमृत काल में हमारी वा देश भक्ती के ऐसे ही गेत लिखकर इस आयोजन में और उर्जा भर सकते हैं देश भक्ती के गीत मात्रु भासा में हो सकते हैं राष्ट भासा में हो सकते हैं और अंग्रेजिवे में लिखे जा सकते हैं लेकिन ये जरूरी है कि रचनाएं नए भारत की नई सोच वाली हो देश की वर्तमान सफलता से प्रहिना लेकर भविश्य के लिए देश को संकल्पित करने वाली हो संस्कृति मंत्राजे की तैयारी तहसिल स्तर से राष्टिय स्तर तक इससे जुड़ी प्रतियुगता करानी की है साथ्यों ऐसे ही मन की बात के एक स्तर ने सुझाव दिया है कि आमरीत महोत्सव को रंगोली कला से भी जोड़ा जाना चाहिए हमारे हाँ रंगोली के जेरिये त्योहारों में रंग भरने की परंपरा तो सज्यों से हैं रंगोली में देश की विवित्ता के दर्शन होते हैं अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से अलग-अलग थीम पर रंगोली बनाई जाती है इसलिए संस्कूरती मंत्राले इससे भी जुड़ा एक नेस्टल कंपेडिशन करने जा रहा है आप कलपना करिए जब आज़ादी के अंदोलन से जुड़ी रंगोली बनेगी लोग अपने द्वार पर दिवार पर किसी आज़ादी के मत्वाले का चित्र बनाएंगे आजादि कि इस गेटना को रंगों से दिखाएंगे तो अमुरुत महोचा का भी रंग और बढ़ जाएगा जाथियो एक और विदा हमारे हाँ लोरी की भी है हमारे हाँ लोरी के जरिये छोटे बच्चों को सहुस्कार दिये जाते हैं संस्कृती से उनका परिचे करवाए जाता है लोरी की भी अपनी विविदता है तो क्यों न हम अमुरुत काल में इस कला को भी पुनरजिवीत करें और देश बक्ती से जुड़ी ऐसे लोरिया लिखें, कविताएं, गीत कुछ न कुछ जुरूर लिखें जो बड़ी आसानी से हर घर में माताएं अपने छोटी-छोटी बच्चों को सुना सके इन लोरियों में आधुनिक भारत का संदर्व हो, 21 सदी के भारत के सपनों का दर्शन हो उसका संदर्व हो, आप सब स्रोताओं के सुझाओं के बाद मंत्राले ने इससे जुड़ी प्रतियोगी का भी कराने का निर्णे लिया है साथियों, ये तीनों प्रतियोगी ताएं, 31 अक्तूबर को सरदार साभ की जैनती से शुरू होने जा रही है आने वाले दिनों में संस्कृती मंत्राले इससे जुड़ी सारी जानकारी देगा ये जानकारी मंत्राले की वैबसाइट पर भी रहेगी और सोशल मीडिया पर भी दी जाएगी मैं चाहूंगा कि आप सभी इस से जुड़े हमारे युवासाती जरूर इसमें अपनी कला का अपनी प्रतभा का दर्शन करें इस से आपके इलागी की कला और संस्कृति भी देश के कौन ही कौने तक पहुँचेगी आपकी कहानिया पुरा देश सुनेगा प्यारे देश वास्यों इस समय हम अमृत महुत्सव में देश के वीर बेटे बेटियों को उन महान पुन्य आत्माओं को याद कर रहे हैं अगले महिने 15 नवेंबर को हमारे देश के ऐसे ही मापुरुष वीर योधा भगवान बिर्शा मुंड़ा जेकी जन्म जन्ति आने वाली हैं भगवान बिर्शा मुंड़ा को धर्ती आबा भी कहा जाता है क्या आप जानते हैं इसका अर्थ क्या होता है इसका अर्थ है धर्ती पिताव भगवान बिर्शा मुंडा ने जिस तरह अपने संस्कृती अपने जंगल अपनी जमीन की रक्षा के लिए संगर्श किया वो धर्ती आबाही कर सकते थे उन्होंने हमें अपनी संस्कृती और जड़ों के प्रति गर्व करना सिखाया विदेशी हंकुमत ने उन्हें कितनी धमकिया दी कितना दबाव बनाया लेकिन उन्होंने आदिवासी संस्कृती को नहीं छोड़ा प्रकृती और पर्यावान चे अगर हमें प्रेम करना सिखना ह तो उसके लिए भी धर्ती आबा भगवान बिर्सामुन्दा हमारी बहुत बड़ी प्रेहना है उन्होंने विदेशी सासन के हर उस नीती का पुर्जोर विरोत गिया जो परियावरन को नुक्षान पहुंचाने वाली थी गरीब और मुसीबत से घीरे लोकों की मदद करने में भगवान बिर्सामुन्दा हमेशा आगे रहे उन्होंने सामाजी बुराईयों को खत्म करने के लिए समाज को जागरुक भी किया उन गुलान आंदोलन में उनके नेत्रूतों को भला कौन भूल सकता है इस आंदोलन ने अंगरेजों को जगजोर कर रख दिया था जिसके बाद अंगरेजों ने भगवान बिर्सामुन्दा पर भधपड़ा इनाम रखा था ब्रिटिस हकुमत ने उन्हें जेल में डाला उन्हें इस कदर प्रताडित किया गया कि 25 साल से भी कम उम्र में वो हमें छोड़ गए वो हमें छोड़ कर गए लेकिन केवल शरीर से जन मानस में तो भगवान बिर्सामुन्दा हमेशा हमेशा के लिए रचे वसे हुए है लोगों के लिए उनका जीवन एक प्रेना शक्ति बना हुआ है आज भी उनके सांस और विर्ता से भरे लोगईत और कहानिया भारत के मद्दे इलागे में बेहत लोगप्रिया है मैं धर्ती आबा विर्शामुन्दा को नमन करता हूँ और युवाओं से आगर करता हूँ कि उनके बारे में और पड़े हैं भारत के स्वातनतर का संग्राम में हमारे आदिवासी समूर के विशिष्टर योगदान के बारे में आप जितना जानेंगे उतनी ही गवरों की अनुभूती होगी मेरे प्यार देश वासियों आज 24 अक्तूबर को UN Day यानि सयुक्तर राष्टर दिवस मनाया जाता है ये वो दिन है जब सयुक्तर राष्टर का गठन हुआ था सयुक्तर राष्ट की स्थापना के समय से ही भारत इसे जुड़ा रहा है क्या आप जानते हैं कि भारत ने आजादी से पहले 1945 में ही सयुक्तर राष्ट के चार्टर पर हस्ताक्षर किये थे सयुक्तर राष्टर जुड़ा एक अनोखा पहलू ये है कि सयुक्तर राष्ट का प्रभाव और उसकी शक्ति बढ़ाने में भारत की नारी शक्ति ने बड़ी भूमी का निभाई है 1947-48 में जब UN Human Rights का Universal Declaration तेहर हो रहा था तो उस Declaration में लिखा जा रहा था All men are created equal लेकिन भारत के एक delegate ने इस पर आपती जताई और फिस Universal Declaration में लिखा गया All human beings are created equal ये बात gender equality की भारत की सद्यों पुरानी परंपरा के अनुरूप थी क्या आप जानते हैं कि स्रेमती हंसा महता वो delegate थी जिनकी वज़े से ये संभव हो पाया उसी दवरान एक अन्य delegate स्रेमती लक्ष्मी मैनन ने जेंडर इक्वेलिटी के मुद्दे पर जोरदार तरीके से अपनी बात रखी थी यही नहीं 1953 में स्रीमती वीजिया लक्ष्मी पंडीत युएन जनरल सम्बे के पहली महिला प्रसिडेंट भी बनी थी साथियों हम उस भूमी के लोग हैं जो ये विश्वास करते हैं जो ये प्रार्थरा करते हैं ओम द्यो शान्ति ही अंति एक्षम शान्ति ही पृत्वी शान्ति आपह शान्ति आउशदय शान्ति वनस्पतय शान्ति विश्वे देवा शान्ति ब्रम्व शान्ति सर्वम शान्ति शान्ति एव शान्ति सामा शान्ति रेधी ओम शान्ति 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 भारत ने सदेव विश्व शांती के लिए काम किया है हमें इस बात का गर्व है कि भारत 1950 के दसक से लगातार सयूत राष्ट शांती मीशन का हिस्सा रहा है गरीबी हटाने, क्लाइमेट चेंज और समिकों से समंदिन मुंतों के समाधान में भारत अग्रणी भूमी का निभा रहा है इसके अलावा योग और आयूश को लोकप्रिय बनाने के लिए भारत डबली एचो एनि वर्ल्ड हेल्थ और नैशन के साथ मिलकर काम कर रहा है मार्ट 2021 में डबली ओचो ने गोश्णा की थी कि भारत में पारंपारिक चेकित्सा के लिए एक ग्लोबल सेंटर स्थापित किया जाएगा साथियों सैयुक्त राष्ट के बारे में बात करते हुए आज मुझे अटल जी के शब्द भी यादा रहे है 1977 में उन्होंने सैयुक्त राष्ट को हिंदी में सम्मोधित कर इतिहास रच दिया था आज मैं मन की बात के सुर्टाओं को अटल जी के उस सम्मोधन का एक आउंस सुनाना चाहता हूँ सुनिए अटल जी की ओजेस्वी आवाज यहां मैं राष्टों की सत्ता और महत्ता के बारे में नहीं सोच रहा हूँ आम आदमी की प्रतिष्ठा और प्रगती मेरे लिए कई अधिक महत्त रखती है अंतता हमारी सफलताएं और असफलताएं के वल एक ही माप दंड से ना पी जानी चाहिए कि क्या हम पूरे मानव समाज वस्तुता हर नर नारी और बालक के लिए न्याय और गरिमा की आश्वस्ति देने में प्रेत्र शीले साथियों अतल जी की ये बातें हमें आज भी दिसा दिखाती है इस धर्ती को एक बहतर और सुरक्षित प्रेनेक बनाने में भारत का योगदान विश्व भर के लिए बहुत बड़ी प्रेना है मेरे प्यारे देश वासियों अभी कुछ दिन पहले ही 21 अक्तूबर को हमने पुलिस मृत्य दिवस मनाया है पुलिस के जिन साथ्यों ने देश सेवा में अपने प्राण नोचावर किये हैं इस दिन हम उनने विशेशत तोर पर याद करते हैं मैं आज अपने इन पुलिस कर्मियों के साथ ही उनके परिवारों को भी याद करना चाहूँगा परिवार के सहीयोग और त्याग के बिना पुलिस जैसी कठिन सेवा बहुत मुश्किल है पुलिस सेवा से जूड़ी एक और बात जो मैं मन की बात के सुरताओं को बताना चाहता हूँ पहले धाना बन गई थी कि सेना और पुलिस जैसी सेवा केवल पुरुशों के लिए ही होती है लेकिन आज ऐसा नहीं है Bureau of Police Research and Development के आकड़े बताते हैं कि पिछले कुछ वर्षों में महिला पुलिस कर्मियों की संख्या डबल हो गई है दोगुनी हो गई है 2014 में जहां इनकी संख्या एक लाग पाँच हजार के करीब थी वहीं 2020 तक इसमें दो गईने से भी जादा की बढ़ोतरी हुई है और ये संख्या अब दो लाग पंदरा हजार तक पहुँच गई है यहां तक कि Central Armed Police Forces में भी पिछले साथ सालों में महेलाओं के संख्या लगभग दोगुनी हुई है और मैं केवल संख्या की बात नहीं करता अद देश की बेटियां कठिन से कठिन ड्यूटी भी पूरी ताकत और होसले से कर रही है उधान के लिए कई बेटिया अभी सबसे कठीन माने जाने वाली ट्रेनिंग में से एक स्पेशलाइज जंगल वार्फेर कमांडोज की ट्रेनिंग ले रही है यह हमारी कोब्रा बटालियन का हिस्सा बनेगी साथियो आज हम एरपोर्ट जाते हैं मेट्रो स्टेशन जाते हैं या सरकारी दप्तरों को देखते हैं CISF की जामाज महिलाएं हर समवेदन सिल जगे की सुरक्षा करते दिखाई देती हैं इसका सबसे सकारात्मक असर हमारे पुलीस बलके साथ साथ समाज के मनोबल पर भी पड़े रहा है महिला सुरक्षा कर्मियों की मोजूद्गी से लोगों में पिशचकर महिलाओं में सहजी एक विश्वास पादा होता है वे उनसे स्वाभावी ग्रुप से खुद को जुड़ा मैसूस करती हैं महिलाओं की संबेदन सिल्टा की वज़े से भी लोग उन पर जादा भरोसा करते हैं हमारी ये महिला पुलिस कर्मि देश की लाखो और बेटियों के लिए भी रोल मोडल बन रही है मैं महिला पुलिस कर्मियों से अनुरोद करना चाहूँगा कि वे स्कूलों के खुलने के बाद अपने ख्षेत्रों के स्कूलों में विजिट करें वहाँ बच्चियों से बात करें मुझे विश्वास है कि इस बात्चित से हमारी नई पीडी को एक नई दिशा मिलेगी यही नहीं इससे पुलिस पर जन्ता का विश्वास भी बढ़ेगा मैं आसा करता हूँ कि आगे और भी ज़्यादा संख्या में महिलाएं पुलिस सेवा में सामीर होगी हमारे देश की न्यू एज पॉलिसिंग को लीड करेगी मेरे प्यारे देश्वासियों बिते कुछ वर्षों में हमारे देश में आधुनिक टेक्नलोजी का इस्थमाल जिस तेजी से बढ़ा है उस पर अक्सर मुझे मन की बात के सुरोता अपनी बाते लिखते रहते हैं आज मैं ऐसे ही एक विशे की चर्चा अपसे करना चाहता हूँ जो हमारे देश विशेश कर हमारे युवाओं और छोटे छोटे बच्चों तक की कल्पनाओं में छाया हुआ है ये विशे हैं ड्रोन का, ड्रोन टेक्नलोजी का कुछ साल पहले तक जब कहीं ड्रोन का नाम आता था तो लोगों के मन में पहला भाव क्या आता था? उसकी ताकत सिर्व इतने ही नहीं है भारत दुनिया के उन पहले देशों में से हैं जो ड्रोन की मदद से अपने गाउं में जमीन के डिजिटल रेकॉर्ड तैयार कर रहा है भारत ड्रोन का इस्तमाल ट्रांस्पोर्टेशन के लिए करने पर बहुत व्यापक तरीके से काम कर रहा है चाहे गाउं में खेतिवारी हो या गर पर सामान की डिलिवरी हो आपात काल में मदद पहुँचानी हो या कानून व्यवस्ता की निगरानी हो बहुत समय नहीं है जब हम देखेंगे कि ड्रोन हमारी इन सब जरुरतों के लिए तैनात होंगे इन में से ज़्यादा तरकी तो शुरुवात भी हो चुकी है जैसे कुछ दिन पहले गुजरात के भावनगर में ड्रोन के जरिये खेतों में नेनो यूरिया का छिड़काव किया गया कोविड वैक्षिन अभ्यान में भी ड्रोन से अपनी भूमी का निभा रहे हैं इसकी एक तस्वीर हमें मनिपूर में देखने को मिली थी जहां एक दिप पर ड्रोन से वैक्षिन पहुचाई गई तेलंगना भी ड्रोन से वैक्षिन डिलिवरी के लिए टायस कर चुका है यही नहीं अब इंफ्रास्टेक्टर के कई बड़े प्रोजेक्ट्स के निगरानी के लिए भी ड्रोन का इस्तमाल हो रहा है मैंने एक ऐसे यंग स्टूडन के वारे में पढ़ा है जिसने अपने ड्रोन की मदद से मचवारों का जीवन बचाने का काम किया साथियों पहले इस सेक्टर में इतने नियम, कानून और प्रतिबन लगा कर रखे गए थे कि ड्रोन की असलिक शमता का इस्तिमाल भी संबव नहीं था जिस टेकनोलोजी को अवसर के तौर पर देखा जाना चाहिए था उसे संकट के तौर पर देखा गया अगर आपको किसी भी काम के लिए ड्रोन उडाना है तो लाइसेंस और परमिशन का इतना जंजट होता था कि लोग ड्रोन के नाम से ही तोबा कर लेते थे हमने ताय किया कि इस मैंड सेट को बदा जाए और नए ट्रेंड्स को अपनाये जाए इसलिए साल पचीस अगत को देश एक नई ड्रोन नीती लेकर आया ये नीती ड्रोन से जुड़े वरतमान और भविश्य की संभावनाओं के हिसाब से बनाई गई है इसमें अमने बहुत सारे फॉंस के चकर में पढ़ना होगा नहीं पहले जितने फिस्त देनी पढ़ेगी मुझे आपको बताते हुए खुशी हो रही है कि नई ड्रोन पॉलिसे आने के बाद कई ड्रोन स्टार्ट अफ में विदेशी और देशी निवेशकों ने निवेश किया है कई कंपनियां मैनुफेक्चरी युनिट्स भी लगा रही है आर्बी नेवी और एर्फोर्स ने भारतिय ड्रोन कंपनियों को 500 क्रोड रुपे से ज़्यादा के ओर्डर भी दिये है और ये तो अभी शुरुवात है हमें यहीं नहीं रुकना है हमें ड्रोन टेक्नलोजी में अग्रणी देश बनना है इसके लिए सरकार हर संभो कदम उठा रही है मैं देश के युगाओं से भी कहूँगा कि आप ड्रोन पॉलिसे के बाद बने अवसरों का लाप उठाने के बारे में जरूर सोचे आगे आए मेरे प्यारे देश बासियों यूपी के मेरट से मन की बात के एक्सरोता स्रीमती प्रभाश शुकला ने मुझे स्वच्चता से जूड़ा एक पत्र बेजा है उन्होंने लिखा है कि भारत में त्योहारों पर हम सभी स्वच्चता को सलिबरेट करते हैं बैसे ही अगर हम स्वच्थता को हर दिन की आदत बना लें, तो पुरा देश स्वच्छ हो जाएगा। मुझे प्रभाजी की बात बहुत पसंद आई। वाकई जहां सफाई है, वहां स्वास्त है, जहां स्वास्त है, वहां सामर्त है, और जहां सामर्त है, वहां समरुद्धी हैं इसलिए तो देश स्वच्च भारत अभियान पर इतना जोड दे रहा है साथियों मुझे राची से सटे एक गाउं सपारों नया सराय वहां के बारे में जानकर बहुत अच्छा लगा इस गाउं में एक तालाब हुआ करता था लेकिन लोग इस तालाब वाली जगह को खु चाले बन गया तो गाउं वालों ने सोचा कि क्यों ने गाउं को स्वच्च करने के साथ सुन्दर बनाये जाए फिर क्या था सबने मिलकर तालाब वाली जगह पर पार्क बना दिया आज वो जगह लोकों के लिए बच्चों के लिए एक सारवजरिक स्थान बन गई है इससे पूरे गाउं के जिवन में बहुत पड़ा बडलाव आया है। मैं आपको 36 गड़ के देवर गाउं की महलाओं के बारे में भी बताना चाहता हूं। यहां की महलाओं एक स्वयम सहायता समू चलाती हैं और मिल जुलकर गाउं के चौग, चौराओं, सडकों और मंदिरों के सभाई करती हैं। साथियों, यूपी के गाजियाबाद के रामबीर तवर जी को लोग पॉंड में के नाम से जानते हैं। रामबीर जी तो मिकेनिकल एंजिनियर की पढ़ाई करने के बाद नोकरी कर रहा है थे। लेकिन उनके मन में स्वच्चता की ऐसी अलग जगी कि वो नोकरी छोड़कर तालाबों की सभाई में जूड़ गए। रामबीर जी अब तक कितने ही तालाबों की सभाई करके उन्हें पुनरजिवित कर चुके हैं। साथियों स्वच्चता के प्रयास तभी पुरी तरह सबर होते हैं जब हर नागरी स्वच्चता को अपनी जिम्यदारी समझे। अपि दिपावली पर हम सब अपनी घर की साफ सपाई में तो जूटने ही वाले हैं। लेकिन इस दौरान हमें ध्यान रखना है कि हमारे घर के साथ हमारा आज़ पडोज भी साफ रहें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम अपना घर तो साफ करें। लेकिन हमारे घर की गंज की हमारे घर के बाहर हमारी सड़ कोरपर पहुंच जाए। और हाँ मैं जब स्वच्छता की बात करता हूँ तब कृपा करके सिंगल यूज प्लास्टिक से मुक्ति की बात हमें कभी भी भूलना नहीं है। तो आईए हम संकल पले कि स्वच्छ भारत अभियान के उत्सा को कम नहीं होने देंगे। हम सब मिलकर अपने देश को पूरी तरह स्वच्छ बनाएंगे और स्वच्छ रखेंगे। मेरे प्यारे देश स्वास्यों, अक्तुबर का पूरा महिना ही त्योहारों के रंगों में रंगा रहा है। और अपसे कुछ दिन बाद दिवाली तो आही रही है। दिवाली, उसके बाद फिर गौवर्दन पूजा, फिर भाई दूच, ये तीन त्योहार तो होंगे ही होंगे, इसी दोरा छट पूजा भी होगी। नवंबर में ही गुरु नानक देव जी की जन्ती भी है, इतने त्योहार एक साथ होते हैं तो उनके तैयारिया भी काफी पहले से शुरू हो जाती हैं। अबी रोशनी आएगी। मुझे पूरा भरोजा है, जो मुहीम हम सबने मिलकर शुरू की हैं, इस बार त्योहारों में और भी मजबुत होगी। आप अपने यहां के जो लोकल प्रोडक्स खरीदें, उनके बारे में सोशल मीडिया पर शैर भी करें, अपने साथ के लोगों को भी बताएं। अगले मेने हम फिर मिलेंगे और फिर ऐसे ही डेर सारे विश्यों पर बात करेंगे, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।